देखिए बच्चों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारा next topic, okay, which is 3.2 types of synthetic fibres. और इससे पहले के वीडियो में पार्ट वन में हम लोग यहाँ तक कंप्लीट कर चुके थे बेटा। ये बॉक्स हम लोगों ने कंप्लीट किया था, पढ़ा था, कहाँ गया ये वाला, ओके, यहाँ तक कंप्लीट किया था। ये पेज भी हम लोगों ने कंप्लीट किया था, पढ़ा था, इंट्रोडक्टिव वीडियो था वो। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है, पार्ट वन नहीं देखा है, तो you can watch on our channel. जाइए playlist में, आपको सभी की playlist मिल जाएगी, मतलब चैप्टर वाइज आप देखेंगे playlist है, पार्ट्स में डिवाइडेड हैं सभी चैप्टर्स, अलग-अलग पार्ट्स में जो हैं वीडियोज़ हैं, ठीक है। तो देखेंगे, पढ़ेंगे next topic which is types of synthetic fibres. तो पहले स्टार्ट करेंगे Rayon. Rayon क्या होता है? तो you have read in class seven that silk fibre obtained from silk worm was discovered in China and was kept as a closely guarded secret for a long time. तो आपने सेवन्थ क्लास में पढ़ा होगा कि सिल्क फाइबर को आपने देखा कि सिल्क फाइबर सिल्क वॉर्म से मिलता है। सिल्क रेशम का जो होता है ना कपड़ा, उस जो धागा धागे से बनाया जाता है, रेशम के धागे से, तो वो धागा जो है वो किससे मिलता है? जो धागा बनता है सिल्क वॉर्म से ही मिलता है आपको, है ना, आ, सिल्क रेशम के कीड़े से, है ना। तो ये चाइना में जो है इसका डिस्कवर्ड किया गया था, पहले खोजा गया था और इस चीज़ को सीक्रेटली रखा गया था, बहुत लंबे समय तक छुपाया गया था चाइना के द्वारा, ठीक है। तो fabric obtained from silk fibre was very costly, तो काफ़ी कॉस्टली था, ठीक है। तो काफ़ी कम अमाउंट कम अमाउंट में थी चीज़ें, है ना। चीज़ें कब जब कम अमाउंट में होती हैं तो उसकी प्राइजेस क्या बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, ये वाली बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो but its beautiful texture fascinated everybody, लेकिन ये दिखने में सुंदर था, मतलब अच्छा लगता है देखने में, अट्रैक्ट करने वाला है, ठीक है। इसीलिए ये जो है और ज़्यादा कॉस्टली हो गया। तो attempts were made to make silk artificially, तो ऐसे प्रयास किए गए कि अब इसी का एक अल्टरनेटिव बनाते हैं, है ना। साइंटिस्ट ने क्या किया कि सिल्क जैसा ही कुछ एक धागा ऐसा खोजा, रेशा सा जो है उसको खोजा, और towards the end of the nineteen century scientists were successful in obtaining a fiber having proper properties similar to that of silk. Such a fiber was obtained by chemical treatment of wood pulp. ठीक है, तो आप देखेंगे नाइनटीन साइंटिस्ट ने क्या किया नाइनटीन सेंचुरी के लास्ट तक, है ना। तो आपको पता होना चाहिए एटीन हंड्रेड से नाइनटीन हंड्रेड, है ना, तो यहाँ तक आप देखेंगे इस पीरियड में ही उन्होंने क्या किया कि साइंटिस्ट ने ढूंढा एक अल्टरनेटिव, है ना, ऐसा फाइबर उन्होंने केमिकली तैयार किया जो कि सिल्क के जैसा लगता है, सिल्क के जैसा ही चमकता है, बढ़िया, है ना, और अट्रैक्ट करता है, ब्यूटीफुल है। तो ये जो है आप केमिकल ट्रीटमेंट जो है इसमें अगर आप देखेंगे इसको, तो ये बनाया किससे गया, वुड पल्प से, ठीक है। और वुड आपको पता है लकड़ी होती है, वुड पल्प है ना, है ना। तो आप सर्च कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, गूगल पे इमेजेस आ जाएंगी गूगल पे ना वुड पल्प की, तो यू कैन ईजिली अंडरस्टैंड, समझ जाओगे देख देखने देखने के साथ ही। और this fibre was called rayon और आर्टिफिशियल सिल्क, ठीक है। तो आप देखेंगे ये जो बनाया गया फाइबर इस चीज़ से, वुड पल्प से, तो इसको नाम दिया गया Rayon.
और आर्टिफिशियल सिल्क, इसको आर्टिफिशियल सिल्क इसीलिए बोलते हैं क्योंकि हम लोगों ने तैयार की गई है। आर्टिफिशियल चीज़ें वही होती हैं जो हम लोगों ने तैयार की गई हैं ना, मैन मेड तैयार करते हैं, जो कि मैन मेड होती हैं, इंसानों द्वारा तैयार की जाती हैं, वो आर्टिफिशियल होती हैं। नेचुरल वो होती हैं जो कि प्रकृति तैयार करती है ना, हम लोगों ने नहीं बनाई है। जैसे ट्रीज़ हो गए, बहुत सी चीज़ें हो गई हैं ना जो मैन मेड हैं, सॉरी जो जो नेचुरल है ना। तो although rayon is obtained from a natural source wood pulp, yet it is made and it is a man made fibre. ठीक है, हालांकि Rayon जो है आप देखेंगे नेचुरल सोर्स से मिलता है, वुड पल्प से मिलता है, लेकिन फिर भी इसको मैन मेड फाइबर बोलते हैं, क्योंकि देखो तैयारी और अपने आप ही तैयारी तैयार होना है ना, वो नेचुरल सोर्स में अगर आप उसको डालेंगे, लेकिन नेचुरल सोर्स का अपन वुड पल्प का यूज कर रहे हैं इसको बनाने में, है ना, तैयार तो हम ही कर रहे हैं ना, इसीलिए मैन मेड फाइबर बोला जाता है, है ना। अपने आप वुड पल्प जो है Rayon नहीं बनाएगा, हम वुड पल्प का यूज करके उसको Rayon में बदलते हैं। तो ठीक है, तो ये प्रोसेस में जो है आप Rayon आपको मिलता है, फिर इसको मैन मेड फाइबर बोला जाता है। It is cheaper than silk, can be woven like silk fibres. बहुत ही सस्ता है सिल्क फाइबर से, है ना, और बिल्कुल वैसा ही दिखता है सिल्क के फाइबर जैसा ही। It can also be dyed in a wide varieties of colours. Rayon is mixed with cotton to make bed sheets और mixed with wool to make carpets. एक बात याद रखना, Rayon को, Rayon के फाइबर को अगर आप कॉटन के फाइबर के साथ मिक्स करते हैं तो उससे जो है बनाई जाती हैं बेड शीट्स, जो कि आपके घरों में यूज होती हैं, देखेंगे ये आपके फिगर में दी गई हैं। और मिक्स्ड विद वूल, अगर आप इसको वूल के साथ मिक्स करते हैं ऊन के साथ में, तो इससे कारपेट्स बनाई जाती हैं जो कि कालीन होती हैं, घरों में यूज होती हैं, है ना। आपको ऐसी मिल जाएंगी चीज़ें आपके घरों में, ठीक है बेटा। तो ये तो था आपका Rayon, ठीक है। तो होप सो आपको Rayon जो है ठीक से समझ में आया होगा। ओके, तो ये पार्ट टू में आप Rayon ही समझेंगे ठीक से, मतलब पढ़ लिया है ठीक से। अगर आपको कोई डाउट लगता है तो you can ask me in the comment section. Okay, तो in the next video nylon complete करेंगे। ओके बेटा, तो मिलते हैं इन द नेक्स्ट वीडियो. और हाँ बेटा, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें टू द नीडी स्टूडेंट्स, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचाएँ। पॉइंट टू पॉइंट हम लोग डिस्कस करते हैं, तो जिससे कि आपको बुक वाइज सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों। कमेंट में कर, ज़रूर बताएं कि आपको वीडियोस कैसी लगती हैं, इससे हमें पता चलता है कि हमारी वीडियोस कैसी बन रही हैं, ठीक है। तो मिलते हैं in the next video. Till then good bye, take care and thank you.